Hello friends, I am class 7 math chapter 3 data and exercise 3.3 का question number first and second solve करने वाले। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया। तो अपना फर्स्ट क्वेश्चन दिया है use the bar graph figure 3.3 to answer the following question. तो यहाँ पे कह रहा है कि नीचे एक बार ग्राफ है जिससे रिलेटेड हमसे क्वेश्चन दिया है, ओके ना। तो हमको इस बार ग्राफ का यूज करके उन क्वेश्चन का आंसर देना है। तो चलिए फर्स्ट वाले क्वेश्चन का आंसर देते हैं। तो अपना फर्स्ट क्वेश्चन दिया है which is the most popular pet. अब यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा पालतू जानवर सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। तो जब हम ग्राफ देखते हैं तो जो कैट के ग्राफ है वो सबसे ऊपर गया है, तो कैट हो जाएगा इसका आंसर। चलिए अब अपने बी वाले क्वेश्चन को देखते। तो अपना बी वाला क्वेश्चन दिया how many student have dog as a pet. अब यहाँ पे कह रहा है कि कितने स्टूडेंट्स के पास जो डॉग है वो एक पालतू जानवर के रूप में है। तो जब हम डॉग का ग्राफ देखेंगे तो ये गया है 8 तक, तो 8 स्टूडेंट्स के पास हो गए डॉग। ओके, चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अपना सेकंड क्वेश्चन दिया है read the bar graph figure 3.4 which shows the number of book sold by a book store during 5 consecutive year and answer the following question. अब यहाँ पे कह रहा है कि एक बुक स्टोर है जो कि लगातार 5 साल में कितने बुक सोल्ड किया है यानी कि बेचा है, उसका हमको यहाँ पे एक बार ग्राफ दिया है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है तो हमको इसको पहले रीड करना है, देन उनका आंसर देना है। तो चलिए पहले देखते हैं रीड कैसे करना है। तो देखिए नीचे जो है अपना ईयर्स दे रखा है, यहाँ पे जो उनका ग्राफ बना है 1989, 1990 ऐसे करके उनका ग्राफ दे रखा है। और जो साइड में है वो है नंबर्स ऑफ बुक। तो देखिए 1 सेंटीमीटर जो है वो 100 बुक कवर कर रहा है। अब बात आती है इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या दिया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया है about how many books were sold in 1989, 1990, 1992। तो यहाँ पे कह रहा है कि 1989, 1990 और 1992 में कितने बुक सोल्ड हुए हैं हमको बताइए। ओके ना, तो चलिए पहले 1989 का देख लेते हैं। तो अब हम लोग ग्राफ रीड कैसे करेंगे, ओके ना। तो हमको देखना है ग्राफ गया कहाँ तक है। तो 1989 का जो ग्राफ है वो है 100 और 200 के बीच में, ओके ना। तो देखिए पहले तो हम लोग क्या करेंगे, इक्वल सेपरेट कर देंगे। 200 और 100 के बीच में क्या करेंगे, सेपरेट करेंगे, तो अपना आ जाएगा 150। देन हमको देखना होगा कि जो ग्राफ है वो 150 से ऊपर जा रहा है कि नीचे आ रहा है, ओके ना। तो देखिए जो 1989 का ग्राफ है वो ऊपर जा रहा है 150 से, यानी कि वो 150 और 200 के बीचों बीच में आ रहा है। तो देखिए 150 और 200 के बीच में कितने का डिफरेंस है, तो कितने का डिफरेंस है, 50 का डिफरेंस है। तो 50 का हम लोग हाफ करेंगे, ओके ना। 50 का हाफ करेंगे तो आएगा अपना 25, एंड देन 25 को 150 में हम कर देंगे ऐड, तो आ जाएगा अपना 175 बुक्स, ओके ना। यानी कि 175 बुक्स 1989 में सोल्ड हुए हैं। अब बात आती है 1990 की, तो इसमें कैसे करेंगे। तो पहले हम लोग को देखना होगा कि ग्राफ गया कहाँ तक है, तो 400 और 500 के बीच में है, ओके ना। तो पहले क्या करेंगे, 400 और 500 के बीच में हम लोग सेपरेट करेंगे तो आएगा अपना 450, ओके ना। देन ग्राफ देखेंगे ऊपर जा रहा है कि नीचे आ रहा है, तो ग्राफ जो है वो ऊपर जा रहा है, यानी कि 450 और 500 के बीचों बीच में है, ओके ना। तो क्या करेंगे, पहले हम लोग देखेंगे 450 और 500 में कितने का डिफरेंस है, तो 50 का डिफरेंस है, तो 50 का हाफ कितना होगा 25, और 25 जब हम 450 में ऐड कर देंगे तो आएगा अपना 475, यानी कि 475 बुक सोल्ड हुए हैं, ओके ना। अब बात आती है 1992 की, तो यहाँ पे देखेंगे कि ग्राफ गया कहाँ तक है, ओके ना।
तो यहाँ पे ग्राफ जो है वो 200 और 300 के बीच में है। तो पहले क्या करेंगे, 200 और 300 के बीच में हम लोग सेपरेट मारेंगे, यहाँ पे 250 हो जाएगा और देन देखेंगे ग्राफ नीचे है कि ऊपर है। तो ग्राफ जो है वो नीचे है, यानी कि 200 और 250 के बीचों बीच में है। ओके ना, तो क्या करेंगे अब, तो अब हमको देखना होगा 200 और 250 में कितने का डिफरेंस है, 50 का डिफरेंस है। 50 का हाफ करेंगे तो कितना होगा 25, और 25 जब हम 200 में ऐड कर देंगे तो आएगा अपना 225 बुक्स। ओके ना, यानी कि 225 बुक 1992 में सोल्ड हुए हैं। अब चलिए अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, in which year were about 475 book sold, about 225 book sold. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि किस साल में 475 बुक लगभग सोल्ड हो चुके हैं। ओके ना, और किस साल में 225 बुक लगभग सोल्ड हुए हैं। ओके ना, तो हम लोग पिछले जो ग्राफ में देखे हैं वो देखे हैं कि 475 बुक्स 1990 में सोल्ड हुआ है और 225 बुक 1992 में सोल्ड हुआ है। ओके, चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, in which year were fewer than 250 book sold. अब यहाँ पे कह रहा है कि किस साल में 250 से भी कम बुक सोल्ड हुए हैं। ओके ना, तो हमने जब ग्राफ देखा था तो उसमें आया था 1989 और 1992। तो यह होता है question number 2 in. I hope कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा है तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।